प्यारे बच्चों नमस्ते। अभी पिछले वीडियो में हमने देखा था ना कि जब हम ऑब्जेक्ट को यानी वस्तु को फोकस और ऑप्टिकल सेंटर के बीच रखते हैं उत्तल लेंस के, तो इमेज क्या होती है? मैग्नीफाइड बनती है, यानी बड़ी बनती है, आभासी बनती है। इसमें आपने नियम देखा था कि जो पैरेलल जाएगा पहले प्रिंसिपल एक्सिस के, वो फोकस से जाएगी, और फोकस वाला हमने लिया नहीं था क्योंकि वो थोड़ा दिक्कत थी, और इसलिए हमने तीसरा नियम यूज़ किया था ऑप्टिकल सेंटर वाला। तो इस तरह से ये इमेज यहाँ आपकी बन गई थी, यानी इमेज जहाँ बनती है जहाँ रेज मिलती हैं या मिलती हुई प्रतीत करती हैं। ये आप ध्यान दीजिए, जो पंडित जी या कोई भी आप रीडिंग लेंस आप देखते हो, magnifying glass जिसको आप बोलते हो, ये simple microscope भी कहलाता है। क्या बोलते हैं इसको? simple microscope भी कहलाता है ये। तो simple microscope अगर कहीं पर आपको मिले तो हमेशा ऑब्जेक्ट को कहाँ रखना है? फोकस और ऑप्टिकल सेंटर के बीच, और उसी साइड में बनेगा। तो जो आप हाथ की रेखाएं देखते हैं पंडित जी, उसको भी इसी का यूज़ करते हैं। आप डाइसेक्शन बॉक्स में अगर कुछ चीज़ें देखनी है, उसमें से कुछ चीज़ें डाइसेक्ट करके देखते हैं, तो भी आप रीडिंग लेंस का यूज़ करते हैं। वर्नियर कैलिपर्स में रीडिंग देखने के लिए करते हैं तो भी इसका इस्तेमाल करते हैं। तो ये इसमें हमेशा कंडीशन ये है कि ऑब्जेक्ट को यानी वस्तु को फोकस और ऑप्टिकल सेंटर के बीच रखना होता है। ये है बेसिक कंडीशन है, और इसे मैग्नीफाइड बनेगी और आभासी बनेगी। इसको स्क्रीन पर नहीं ले सकते आप कहीं पे, कहीं आप सोचो कि इसको पकड़ लें हाथ से या कुछ कर लें, नहीं कर सकते।
बहुत बढ़िया सर।